हेलो दोस्तों, Jiro Lab में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज के वीडियो में हम लोग एक Hair Dryer कैसे काम करता है इसका Circuit Diagram और इसको किस तरीके से Repair करेंगे हम सारा कुछ इस वीडियो में जानेंगे तो यहाँ पर यह एक Hair Dryer है, जिसको कि मैं आपको पहले टेस्ट करा देता हूँ यह जो Hair Dryer है, यह Hair Dryer में दो सेटिंग्स हैं एक Low Heat की सेटिंग एक High Heat की सेटिंग है जो पहली सेटिंग है यह Low Heat की है, इसके बाद यह High Heat की सेटिंग है तो इस तरीके से ये दो settings में काम करता है यहां से जो hot air है वो blow होती है तो इसको सबसे पहले हम लोग खोल के देख लेते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन से parts होते हैं और वो एक दूसरे के साथ कैसे attach होते हैं तो circuit diagram भी इसका हम देखेंगे और इसके अंदर के parts हम देख पाएंगे ये किस तरीके से काम करता है तो यहां पर आप देख पारें यहां पर दो screws लगे हुए हैं जिनको हम remove कर लेंगे और इसके बाद इसको हम खोल पाएंगे तो यहां पर यह दो screw हैं जो इनको remove करना है इसके बाद इसको हम खोल के देखें कि इसके अंदर के जो पार्ट्स हैं वो कैसे एक दूसरे एक साथ अटेच हैं यहां पर दोनों sc串 हमने खोल लिए हैं. इसको मैंने unplugged कर दिया है. अब इसको हम खोल लेते हैं. यहां पर इस तरीके से हमने इसको stimul可 didn't get it. इसके बाद यह जो उपर का पार्ट है इसको भी हम धीरे से इस तरीके से को लेंगे. तो यहाँ पे यह जो है hair dryer यह कुछ इस तरीके से इसके अंदर यह यह parts होते है यहाँ के switch है जो कि two-way switch है यहाँ पे two-way switch लिया हुआ है इसके बाद यहाँ पे एक motor लगी हुई है जो कि हमारी DC motor है इसके अलावा यहाँ पे यह हमारी motor जो है इस जो यह propeller है इसको rotate कराती है इसके बाद यहाँ पर यह एक heating coil है, यह इसकी heating coil है, इसके बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे, इसमें एक bridge rectifier बना हुआ है, जो कि हमारे IN4007 diode का एक bridge rectifier बनाया गया है, जिससे कि हमारी motor को DC दे सके, क्योंकि motor जो है, यह DC motor है, तो इसमें DC supply जाएगी, तभी यह rotate होगी, अ इसके about 60 volt DC motor है, तो इसका जो voltage है, वो 60 volt है, और यह 60 volt पे operate होती है, यहाँ पर यह जो एक दूसरे से part attach है, यह कैसे attach है, यह भी मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पर एक diode और लगा हुआ है, जो कि हमारा 2-way switch है, उसमें एक diode और लगा है, दो heat settings है, एक low heat setting और एक high heat setting, तो यह कैसे काम करता है, इसको मैं आपको diagram से बता देता हूँ, कि किस तरीके से यह काम करता है, यहाँ पर मैंने diagram पहले से ही बना रखा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, कि यह हमारे face और neutral के wires है, जो कि हमारा, जो neutral का wire है, या face का कोई भी मान सकते हैं, एक wire हमारा direct heating element में जाता है, यह जो heating element है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, यह जो main wire है, यह main line का wire जो face और neutral के wire है, एक wire यह हमारा direct heating element में चला जाता है, यह आप देख पारें, यहाँ से, यह हमारा heating element से होता हुआ, और heating element का दूसरा जो प्रिज रेक्टिफ़ाइर के AC points कोईल चोदिपे है . कि एक वाइर हमारे हीटिंग एलिमेंट में छेला गया . और ये ब्रीज रेक्टिफाइर जो बनाए है . इसमें, ब्रेज रेक्टिफाइर ये डो डैयूट्स है ये 1A की रेक्टिफाइर का ये दूसरा तो एसी पॉन्ट हो गया पॉस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्व पॉस्ट्ट्ट्व यहां पे अगनेक्ट से च्ट। और निगेट्व निगेट्व CAS weirdest एन मोटर के साथ अटाच हो गए। यह जो वयर है एक साथ हमारा डारilos兩 को के साथ तब हमारी half cycle ही इस heating element को गरम करेगी और उसी इसाब से half cycle की वज़े से motor जो है वो slow speed में run करेगी क्योंकि यहां से हमारा bridge rectifier में जब इस diode से जाएगा तो यहां पे चुकि यह पॉस्ट्यू यहां पे निकलेगा और यह पॉस्ट्यू हमारा जब यहां पे निकलेगा तो यह पॉस्ट्यू साइट वाले जो डायोड है इससे ना होके हमारा इस वाले डायोड से ही होके जा पा हो जाएगा तो ऐसी कंडिशन में नीचे और ऊपर की साइकल, दोनों साइकल्स जो हैं, वो दोनों साइकल्स हमारी इस ब्रिज रेक्टिफायर से होके जाएंगी जिससे के हमारी मोटर भी फास्ट रन करेगी और साथ में हमारे हीटिंग एलिमेंट में भी फुल साइकल का करेंट पहुचेगा, जिससे हीटिंग एलिमेंट भी हमारा काफी तेज गर्म होगा, तो यह प्रोसेस होता है एक हेयर ड्रायर में, अब मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि इसमें अगर हमारा ब्रिज रेक्टिफायर फेल हो जाता है, ऐसी कंडिशन मे हमारी मोटर रन नहीं करेगी, हीटिंग एलिमेंट जो है, अगर ब्रिज रेक्टिफायर सौट हो जाता है, तो हीटिंग एलिमेंट में डारेक्ट करेंट पहुचेगा, जिससे कि हमारा हीटिंग एलिमेंट यह बर्न हो जाएगा, और पूरा चुकी इसमें और कोई भी इसे हैरेक्टिंग में जो फ्यूज होता है, ऐसा कोई फ्यूज भी नहीं लगा है, तो इस हिसाब से एज एच्छा और क्वालिटिकर नहीं है, यहां पे सेफ्टी के लिए कुछ भी दिया गया है, जो अच्छे हेरेटिए होते है उनमें सेफ्टी के लिए टेम्पुरीक् करेगी तो मैं समस्ता हूं कि इस वीडियो में आपको Heard Drive Circuit के बारे में मैंने explain कर दिया है Heard Drive कैसे काम करता है इसका Circuit Diagram कैसा होता है ये सारा कुछ हम इस वीडियो में जान चुके हैं तो आज की वीडियो में इतना ही ठैंक्स फर वाचिंग Have a nice day